नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं UP police constable re exam जो आपके 23 अगस्त 2024 से कंटिन्यू हो रहा है, उसके लिए एक इंपॉर्टेंट साइंस का यहाँ पर टॉपिक या क्वेश्चंस कवर करेंगे। जो यूपी पुलिस एग्जाम आपके 2024 में कैंसल्ड एग्जाम हुए थे ना 17 और 18 फरवरी के, तो चारों पारियों में जो भी साइंस के सवाल पूछे गए हैं वो रिपीटेड सवाल थे, यानी एक शिफ्ट में जो सवाल आया है नेक्स्ट शिफ्ट में उस टॉपिक से वो सेम सवाल रिपीट कर दिया गया है। सेम क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है लेकिन टॉपिक रिपीट हुआ है और बहुत ही ईजी से सवाल पूछे गए हैं। देख लेते हैं वो कौन से सवाल हैं जो आपके 2024 में यूपी पुलिस कांस्टेबल में साइंस के पूछे गए हैं। तो यहाँ पर शिफ्ट वाइज सवाल देखते हैं। 17 फरवरी 2024 का पहली शिफ्ट का पहला सवाल, श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना? बिल्कुल ईजी सा सवाल है। श्वेत प्रकाश सभी को पता है सात रंगों से मिलकर बना है। विकल्प सी करेक्ट है। वो सात रंग कौन से? उससे पहले आपको अपना रंग बताना होगा, मतलब आपकी तैयारी कैसी है वो आपको एग्जाम से पैसे पहले कैसे पता चले, उस हेतु आपको previous year best mock test देने होंगे और 50% तैयारी आपके मॉक टेस्ट से ही कंप्लीट होती है। तो आज से ही आप text book pass pro join कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बेहतरीन डील चल रही है। Pass Pro का मतलब है प्रीवियस ईयर के paper as it is mock form में मिलेंगे और उन पर आधारित सारे टेस्ट रहेंगे। और ऐसा नहीं केवल यूपी पुलिस के ही मिलेंगे, आप यूपी पुलिस के साथ साथ अदर आप जैसे एसएससी जीडी एग्जाम को टारगेट कर रहे हो, एनटीपीसी को कर रहे हो, नेक्स्ट ग्रुप डी को करेंगे, तो सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही Pass Pro में आपको मिल जाएंगे। तो ये एक अच्छी डील है। एक साल की वैलिडिटी में टीटीजी के कूपन कोड से आपको अतिरिक्त डिस्काउंट मिल जाएगा। न्यू कैंडिडेट को पता नहीं है कैसे Pass Pro ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो की लिंक है, उसे चेकआउट करना। सारी आपको जानकारी वहां पर दी गई है कैसे पचास परसेंट तैयारी आपके मॉक टेस्ट से कंप्लीट होती है। स्मार्ट एनालिसिस आपको करना पड़ता है मॉक टेस्ट देखकर कहाँ गलती हो रही है, समय रहते सुधार करते हुए तैयारी करते तो जरूर आपका सिलेक्शन होता है। फिलहाल जो सवाल है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना है, सात रंग कौन कौन से हैं? तो इसके लिए जो आपका विबजोर, ये वाली जो आपकी विबजोर शॉर्ट फॉर्म रहती है, वी यानी वायलेट, आई यानी इंडिगो, बी यानी ब्लू, जी यानी ग्रीन, उसके बाद वाई यानी येलो, ओ यानी ऑरेंज, are यानी रेड। तो ये सात रंग हैं, बैंगनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। अगला सवाल जो पूछा गया आपके सत्रह फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट में, अंगूर की खेती, उपज और कटाई को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? ये लगभग प्रत्येक शिफ्ट में इस टाइप से आया है सवाल। अंगूर की खेती को, उपज और कटाई को किस नाम से जानते हैं? अंगूर की खेती को कहते हैं विटीकल्चर। क्या कहते हैं? विटीकल्चर। अब अन्य जो हॉर्टिकल्चर, पीसीकल्चर, सेरीकल्चर, इस प्रकार अन्य जो विशेष प्रकार की खेती है ना, उनके अपन देखते हैं शाखाओं के क्या वहाँ पर अध्ययन किया जाता है। जैसे यहाँ पर आपको दे रखा है हॉर्टिकल्चर, विटीकल्चर, सेरीकल्चर, पीसीकल्चर, तो इनके बारे में देख लेते हैं। हॉर्टिकल्चर यानी पौधों की खेती, विशेष रूप से फल, फूल और सब्जियों की खेती। हॉर्टिकल्चर में फल, फूल और सब्जियों की खेती होती है। पीसीकल्चर में मछली पालन, मछलियों की खेती। विटीकल्चर जो आपको पूछा है अंगूर की खेती है। सेरीकल्चर ये रेशम के कीड़े की खेती होती है, सिल्क वॉर्म, रेशम के कीड़े की खेती सेरीकल्चर। अब इस प्रकार अन्य आप देख लेते हैं खेती की जो ब्रांचेज हैं, शाखाएं हैं, उनमें किसका अध्ययन होता है।
हॉर्टिकल्चर जो बागवानी आपको बताई है जिसमें फल फूल सब्जियां, हॉर्टिकल्चर। विटीकल्चर अंगूर की खेती, पीसीकल्चर मत्स्य पालन, मोरीकल्चर एक आता है जिसमें रेशम कीट हेतु शहतूत उगाया जाता है, मोरीकल्चर में शहतूत उगाया जाता है। एपीकल्चर में मधुमक्खी का पालन किया जाता है, शहद के लिए मधुमक्खी का पालन एपीकल्चर। फ्लोरिकल्चर फूल विज्ञान, फ्लोरी फूल है। सिल्वीकल्चर वनों के संरक्षण एवं संवर्धन की क्रिया शामिल होती है, सिल्वीकल्चर वनों का संरक्षण और संवर्धन। अर्बरीकल्चर, अर्बरीकल्चर की बात करें तो वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि, वृक्ष और झाड़ियों की खेती को अर्बरीकल्चर कहा जाता है। मेरीकल्चर की बात करें, ऊपर आपने देखा मोरीकल्चर वो रेशम कीट था, और मेरीकल्चर समुद्री जीवों का उत्पादन, तो इनकी खेती समुद्री जीवों का मेरीकल्चर। नेक्स्ट आपके ओलेरीकल्चर, ओलेरीकल्चर है, इसमें आपके ज़मीन पर फैलने वाली सब्जियों की खेती, जो सब्जियों की खेती की जाती है वो ओलेरीकल्चर में। और ओलिवीकल्चर, ये ओलेरीकल्चर और ओलिवीकल्चर अलग है। ओलिवीकल्चर ये जैतून की खेती, ओलिव ऑयल होता है ना जैतून का तेल, तो ये ओलेरी ओलिवीकल्चर है जैतून की खेती। एरोपोनिक क्या होता है, पौधों को हवा में उगाने को कहा जाता है एरोपोनिक। वर्मीकल्चर केंचुआ पालन को कहते हैं वर्मीकल्चर। अन्य आप देखेंगे टर्म तो एग्रो फॉरेस्ट्री क्या होता है, एग्रो फॉरेस्ट्री कृषि और वनस्पति के संयोजन से खेती होती है। ओलिव कल्चर आपको बता दिया। माइको कल्चर होता है मशरूम की खेती। पॉलीकल्चर होता है एक ही भूमि पर विभिन्न फसलों की खेती। ये विभिन्न विशेष प्रकार की खेतियों के आपको नाम बता दिए। अब सत्रह फरवरी की सेकंड शिफ्ट में सवाल पूछा गया वो देखिएगा, निम्नलिखित में से किसमें लैक्टिक एसिड होता है? लैक्टिक एसिड सत्रह फरवरी सेकंड शिफ्ट, पालक, दही, इमली, सिरका। इतना इजी सवाल, आप कहेंगे लैक्टिक एसिड होता है दही में, तो पालक में कौन सा होता है, इमली में कौन सा होता है, सिरका में कौन सा होता है। इस प्रकार आगे और भी सवाल पूछे गए हैं तो उसके उत्तर अभी जान लेते हैं। अब आपको बता दूं, काफ़ी बार पूछा जाता है नींबू और संतरा में कौन सा एसिड होता है। नींबू और संतरा में होता है सिट्रिक कह दो, साइट्रिक कह दो, एक ही बात है। कहीं कहीं आपको सिट्रिक एसिड ऐसे भी मिला हुआ लिखा हुआ मिलेगा, या साइट्रिक एसिड ये नींबू और संतरा में जो खट्टे फ्रूट है उसमें पाया जाता है। अंगूर और इमली में कौन सा होता है? अंगूर और इमली टारी टारी, टार्ट्रिक एसिड होता है, बिल्कुल टारी टारी। इमली और अंगूर खाएंगे तो टारी टारी लगेगी आपको, टार्ट्रिक एसिड इसमें होता है। नेक्स्ट अपन बात करें सेब में, सवाल था ना सेब, सेब में होता है मैलिक एसिड, आगे सवाल भी आएगा। सेब में मैलिक होता है। खुबानी जो एप्रिकोट है उसमें भी मैलिक अम्ल होता है प्रचुर। ब्लूबेरी में मैलिक एसिड होता है और सिट्रिक भी होता है। चेरी में भी मैलिक और सिट्रिक, विशेषकर इसमें मैलिक रहता है। खुबानी और चुकंदर, बीटरूट है चुकंदर, उसमें भी मैलिक एसिड सबसे अधिक होता है। सेब, चुकंदर, खुबानी, ब्लूबेरी, चेरी, इसमें मैलिक एसिड होता है। नेक्स्ट बात करते हैं आपके ऑक्जेलिक एसिड है। ऑक्जेलिक एसिड किसमें होता है? ओके टमाटर, ओके टमाटर। ऑक्जेलिक एसिड होता है एक तो टमाटर में, ओके होते हैं टमाटर, ऑक्जेलिक ओके टमाटर। तो टमाटर में कौन सा अम्ल होता है? तो वो ऑक्जेलिक होता है। उसके अतिरिक्त पालक में भी ऑक्जेलिक होता है, इंपॉर्टेंट। पालक में ऑक्जेलिक, टमाटर में ऑक्जेलिक, गोभी में भी ऑक्जेलिक होता है। तो इन तीनों में प्रमुख रूप से ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है।
सिरका में कौन सा होता है? विनेगर सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सिरका में ऐसी सिरका एसिटिक एसिड होता है, सिरका में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं, चींटियों का डंक होता है ना, चींटी का डंक, उसमें रहता है फॉर्मिक एसिड, मेथेनोइक एसिड कह दो, फॉर्मिक एसिड कह दो, वो चींटी के डंक में रहता है। और दूध का जो प्रोडक्ट है, खट्टा दूध यानी दही की बात करें तो उसमें लैक्टिक एसिड होता है। बात करते हैं विटामिन सी की, जिसे आप साइंटिफिक नेम में एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हो। एस्कॉर्बिक एसिड किसमें होते हैं? जो खट्टी फल है, जैसे आंवला है, खट्टे फल है, कीवी, आम, पपीता, हरी पत्तेदार सब्जियां, इन सभी में होता है एस्कॉर्बिक एसिड। अगला सवाल, आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड राज्य के निम्नलिखित में से किस जिले में? ये ऑलरेडी पूरा टॉपिक कवर किया गया है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा इस वीडियो की लिंक, जिसमें अपन ने इस प्रकार के सारी इंस्टीट्यूट कवर किया, क्योंकि प्रत्येक शिफ्ट में ये सवाल पूछा गया था। चार में से तीन पारियों में जो विज्ञान अनुसंधान संस्थान है ना, सौ प्लस ऐसे ही रिसर्च इंस्टीट्यूट का वीडियो आपने नहीं देखा तो वो देख लेना, उसमें सारे फैक्ट इंक्लूड है। फिलहाल आपको बता दूं, आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान अनुसंधान संस्थान नैनीताल उत्तराखंड में है, तो ये नैनीताल में हो जाएगा। इसके ऑलरेडी फैक्ट यहाँ पर वीडियो में कवर किए गए हैं अलग से, तो वो चेकआउट करना। अब देखते हैं अट्ठारह फरवरी की फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए सवाल। पहला सवाल जो रिपीट हो गया टॉपिक से, कौन सा अम्ल पालके में पाया जाता है? पालक में मौजूद एसिड, इससे पहले आपका दही में था लैक्टिक, पालक में होता है कौन सा अम्ल ये पूछा है। तो पालक में दोस्तों होता है पालक हो गया, टमाटर हो गया, ठीक है, इसमें ऑक्जेलिक एसिड होता है। कौन सा होता है? ऑक्जेलिक। तो पालक, टमाटर, गोभी वगैरह में ऑक्जेलिक एसिड होता है। लैक्टिक आपको दही में, सिट्रिक जो खट्टे फ्रूट, नींबू है, संतरा है, एसिटिक सिरका में रहता है। नेक्स्ट अपना सवाल पूछा है सेम उस टॉपिक से, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? ये भी आपको फैक्ट में बता चुके हैं, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में है। अगला सवाल देखते हैं, अट्ठारह फरवरी की सेकंड शिफ्ट के सवाल है। लगभग प्रत्येक शिफ्ट में दो सवाल ही पूछे गए हैं, साइंस के ज़्यादा नहीं हैं। जो अड़तीस जीके के सवाल है ना, उनमें से दो क्वेश्चंस मात्र। व्यावसायिक उपयोग के लिए सब्जियां, फूल और फल उगाना निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो सब्जियां, फूल, फल ऑलरेडी अपन बात कर चुके हैं हॉर्टिकल्चर में, कल्चर वाले में डिटेल में अपन ने बात की है। सब्जियां, फूल, फल को हॉर्टिकल्चर के तहत है, वो इस ब्रांच में इसका कृषि की जाती है। अट्ठारह फरवरी की सेकंड शिफ्ट जो अंतिम शिफ्ट है, इसका एक और सवाल देख लेते हैं। राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान किस स्थान पर है? ये भी अपन ने देख लिया है वीडियो ऑलरेडी। विषाणु विज्ञान संस्थान है पुणे, महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? पुणे में। अब अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में मौजूद होता है? सिरके में होता है एसिटिक एसिड। कौन सा होता है? एसिटिक एसिड होता है। बाकी अम्ल का डिटेल में इस वीडियो में एक्स्ट्रा फैक्ट इंक्लूड कर दिए। तो ये नौ सवाल पूछे गए हैं जो चार पारियों में देखेंगे। तो अम्ल वाला सवाल है, ये रिपीटेड है। सिरके में पूछ लिया आपको, टमाटर में आपको पूछ लिया, टमाटर नहीं पालक में पूछा था ऑक्जेलिक एसिड है, सिरके में और दही में, तीन शिफ्ट में तीन सवाल आ गए हैं, तो ये टॉपिक रिपीटेड है। और उसके बाद ये फूल फल, ये जो कल्चर वाला है, ये दो शिफ्ट में सवाल आ चुके हैं, तो ये भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बता दिया। और ये तीन शिफ्ट में आ चुके हैं प्रयोगशाला वाला, तो इसका अलग से डिटेल में वीडियो डाला हुआ। तो साइंस के लगभग यही थे आपके सवाल जो पूछे गए थे। इसके अतिरिक्त साइंस के अब तक यूपी पुलिस में, यूपीएसआई में जो भी सवाल पूछे गए हैं उसका अलग से वीडियो डाला हुआ है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूपी पुलिस के अब तक जितने भी मैंने वीडियो बनाए हैं उसकी प्लेलिस्ट दे दूंगा, वो आप चेकआउट कर लेना। उनमें से जो भी वीडियो आपने नहीं देखे, मिसिंग है, वहाँ से अच्छा खासा आपको आइडिया लग जाएगा किस टाइप से सवाल पूछे जाते हैं और आप कैसे पढ़ते हो, और स्मार्ट तरीके से यहाँ से आप अध्ययन कर पाएंगे ईजिली। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। पेंडिंग पीडीएफ सहित आज सारी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, जो भी यूपी पुलिस की अभी लेटेस्ट वीडियो में आपको कवर किए गए हैं, दो तीन पीडीएफ है। टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर लेना। और न्यू कैंडिडेट अभी तक टेक्स्ट बुक का Pass Pro ज्वाइन नहीं किया है, आज ही ज्वाइन कर सकते हो। टीटीजी के कूपन कोड से काफ़ी फायदा वहाँ पर हो जाता है, तो वो भी डेमो वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।